नवस्कार इस बुलिटिन के शुरुवात करेंगे बड़ी खवर के साथ जैपूर से आ रही है ये बड़ी खवर प्रदेश में देखे सत्प प्रिवर्तन के साथ ही पेट्रोल डीजल के कीमतों के घटने को लेकर लगातार चर्चा है इंतजार जारी है सीम भजनलाल के सामने वित डिपार्टमेंट के अफसरों ने ड्राफ्ट रख दिया है एक बड़ी जानकारिया आपको दे दे इस बीच पेट्रोल डीजल पर पडूसी राजियों के सामने वैलू एड़े टैक्स करने से क्या फाइदा और क्या नुकसान इन सभी की बाते रख बड़ा गया है पेट्रोल एकस्वार्ट रुपय तालीस पैसे परती लिटर और डीजल 93 रुपय बातर पैसे परती लिटर के साफ से यूपी हर्याना गुजरात में बारे रुपय राजस्तान में पेट्रोल महंगा है इन राजियों के मुकाबले जबकि डिजल परोसी रा अब लोगों कुछ सहुलियत में अब लोग कर रहे हैं इसका अंतजार प्रदेश में इस अत्ता प्रिवर्तिं के साथ ही पेट्रोल डिजल की कीमते घटने का अंतजार बना हुआ है सीम भजलाल के सामने वित डिपार्टमेंट ने वित विभाग के अपसरों ने ये पुरा ड्राफ जो है वो बना कर रख दिया है अब पेट्रोल डिजल पर अंतिम निर्णा मुख्यमंतरी ही लेंगे पेट्रोल डिजल पर पर परोशी राज्यों के जमान वैट करने से क्या फाइदा होगा क्या नुपसान होगा इस सारी बातें इस ड्राफ में समाहित की गई हैं वैल्य एडिट टैक जो बैट होता है उसको घटाने से नुपसान होगा या फाइदा लोगों को लाब कैसे मिलेगा इससे अन्य पहलो पर भी इसके पक्ष रखे गए हैं प्रदेश में 21 महीने से पेट्रोल डिजल के कीमते इस्तिर हैं आप कैसकते कि 22 में 2022 को ही आकरी बार पेट्रोल डिजल के दाम बढ़े थे उसके बाद कोई बदलाव डेल सालों में नहीं हुआ है पेट्रोल 108 रुपे 49 पैसे के हिसाब से लोग भरवार हैं राजस्तान में डिजल 93 रुपे 22 पैसे अन्य राज्यों के मुकाबले 12 रुपे पेट्रोल करीब करीब चार से पांच रुट पर डिजल मेंगा है